श्री राम समर्थ जुलाई सत्रह गुरु ने जो साधन बताया है उसका अनन्यभा उसे आचरन करे एक बार ऐसा हुआ कि एक स्त्री के बच्चा हुआ और बच्चा होते ही उसे कहीं और ले गए कुछ वर्षों के बाद उन दोनों की भेट हुई तब न उस बच्चे की समझ में आया कि यहां मेरी मा है और न उस स्त्री की की यहां मेरा बेटा है हमारा भी ठीक ऐसा हुआ है यही हम भूल गए हैं कि हम यहां काहे के लिए आये हैं सच पूछा जाए तो हमने यहां एक निश्चित कारी के लिए जन्म लिया है और वह कारी है मनुष्य देह में परमात्मा को पहचानना लेकिन हम विशयों में ढूब गए हैं इसलिए हम परमार्थ की बात भूल गए हैं, विश्यों में ही आनंद मानने लगे हैं, और उसी में सुख मिले ऐसी आशा कर रहे हैं, किन्तु विश्य ही जब मिथ्या है, तब उनसे सुख मिल भी कैसे सकता है, और जो सुख मिलता है, वह भी अंत में मिथ्या ही सिद्ध होता ह अतहा हम विशे से विरक्त हो तभी भक्ती की जा सकती है और जब विशे से विरक्ती होती है तभी भक्ती का आरंब होता है गुरु वे आखिर क्या करते हैं वे हमें यही समझा देते हैं कि विशे मिथ्या है उनसे हमें सुख नहीं मिलेगा, अता इसी में हमारा हित है कि उनके कहने के अनुसार हम चले, गुरु के बताए साधन के सिवाए और जो जो भी साधन करोगे उनसे कष्ट ही होंगे, इस तरह साधन के लिए कितने ही दोड़ धूप की जाए, शरीर को कष्ट दिये जाए, वे स सब व्यत्थ हो जाते हैं, क्योंकि गुरु को छोड़ कर जो परिश्रम किये जाते हैं, उसका कोई उपयोग नहीं होता, गुरु का बताया हुआ साधन, हम तुछ माने और अपने मन से किया गया साधन श्रेख्थ लगे, तो यह गुरु को गउन मानने जैसा हुआ, असल ब गुरु के बचनों पर हमारा विश्वास होने लगता है कि वह जो बताते हैं, वही सच्चा साधन है, गुरु भी आखिर क्या कहते हैं, यही कि नाम ही सत्य हैं, और नामस्मर्ण के लिए और किसी साधन के आवश्यकता नहीं होती, यही बात वे हमारे गले उतार देते हैं, यह पूर्णतया सत्य हैं कि नाम ही साधन हैं, और नाम ही साध्य हैं, गुरु के बताए साधन का पालन पती उरता नारी के समान निष्ठा से करें, वह जैसे मानती हैं कि मेरे पती के सिवाए और कोई पुरुष है ही नहीं, वैसे हम अपना साधन अति निष्ठा से करें, ज किसी के बारे में कहा जा सकता है कि उसने गुरू की आद्मिया को प्रमान माना और इसलिए उसे सच्चा सुख प्राप्त हुआ कहीं तो हमारा प्रेम हो किसी पर तो हमारा विश्वास हो किसी को तो हम अपना माने हम सदा इसी इच्छा करते हैं कि हम गुरू के होकर रह सके जि इतनी सब यदि हम भगवान की प्राप्ति के लिए करें तो हमें अवश्य सुख मिलेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है। आज का मुख्य विचाथ सद्गुरु की आध्या को प्रमान मानना ही साधनों में साधन है। सद्गुरुनात महराज की जै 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 रगुवीर समर्थ। अजय की जै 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 रगवान में साधन है।